दोस्तों, अगर मौसम की बात करें तो एक निम्न दबाव का क्षेत्र जल्द ही आने वाले समय में बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनने वाला है और इसकी वजह से देश के कई राज्यों में आफत की बारिश होगी, भारी बारिश होगी। तो चलिए देखते हैं कि इसके प्रभाव से कौन-कौन से राज्यों में कब किस डेट को बारिश होने वाली है। उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी के ऊपर जल्द ही ताज़ा निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। इससे पहले निम्न दबाव का क्षेत्र दक्षिणी राजस्थान और उत्तरी गुजरात क्षेत्र तक पहुंच चुका है। बंगाल की खाड़ी पर एक और निम्न दबाव का क्षेत्र आने के साथ ही मानसून की गतिविधि का क्षेत्र बहुत जल्द पश्चिमी क्षेत्र से पूर्वी क्षेत्र में स्थानांतरित हो जाएगा। पिछले निम्न दबाव का क्षेत्र अवशेष चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र जो वर्तमान में दक्षिणी राजस्थान और कच्छ के क्षेत्र के ऊपर स्थित है वो कमज़ोर हो जाएगा और अगले 48 घंटों में दक्षिण पाकिस्तान को पार कर जाएगा। एक अच्छी तरह से चिन्हित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र उड़ीसा, पश्चिमी बंगाल के तट से दूर और उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी पर बना हुआ है। इसके प्रभाव से अगले 24 घंटों में इसी क्षेत्र में कम दबाव का क्षेत्र बनेगा। अगले 24 घंटों में मौसम प्रणाली तट को पार करके आगे बढ़ेगी। अगले 4-5 दिनों में कई स्थानों पर सक्रिय और कुछ स्थानों पर मौसम जो है जोरदार करवट लेगा और जोरदार मानसून की स्थिति होने की संभावना है। वहीं 22 सितंबर से प्रभाव उत्तर की ओर बिहार, उत्तरी झारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश की ओर अधिक स्थानांतरित हो सकता है। वहीं बिहार राज्य और विशेषकर तराई क्षेत्रों में 22 से 24 सितंबर के बीच में बारिश का दौर जारी रहने की संभावना है। इस दौरान कई जगहों के ऊपर भारी बारिश होने की संभावना है। वहीं पश्चिमी बंगाल, बिहार और झारखंड जैसे पूर्वी राज्यों में इस मानसून सीजन में लगातार कम वर्षा का अनुमान हुआ है और उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में भी सामान्य से लगभग 10% तक कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। संभावित बारिश का दौर उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में बारिश की कमी को पूरा कर देगा। अन्य तीन राज्यों जिनमें बिहार, झारखंड और पश्चिमी बंगाल है, तो इनमें मध्यम से लेकर भारी बारिश होगी और कम बारिश का जो मार्जिन है उसको ये जल्द ही पूरा करने वाला है। तो इस प्रकार से 24 सितंबर तक की बात करें तो इन राज्यों में ये जो निम्न दबाव का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनने वाला है ये भारी बारिश देगा। यहाँ पर बारिश ज़्यादा होने की संभावनाएं बन रही हैं। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना अपने किसान दोस्तों के साथ में। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार।